नमस्कार जो आपने अभी तक हासिल नहीं किया है वो आपको हासिल करना है ठीक है आप जोब कर रहे हो आप कोई बिजनिस कर रहे हो या आप कोई समाज में कुछ भी काम कर रहे हो या अपने परिवार में या अपने गर पर कुछ भी काम कर रहे हो लेकिन आपको कुछ ऐसा हासिल करना है जो आपने अभी तक नहीं किया और आपके मन में वो इच्छा हैं आपके मन में वो होप हैं कि आप मुझे वो चीज हासिल करनी है और उसके लिए वो आप प्रयास भी कर रहे हो लेकिन आप अभी तक वो हासिल नहीं कर पाए हो हर इंसान के जिवन में कुछ सपने होते हैं, हर इंसान के जिवन में कुछ एम होते हैं, हर इंसान के जिवन में टोप पर पहुंचने पर या कुछ अचीव करने का कुछ सपना होता है, लेकिन बहुत कम लोग वो अचीव कर पाते हैं, वो सपना अचीव कर पाते हैं, उनका व अभी अभी तक अपना लक्ष अपना अपना target नहीं कर पाये हैं तो आप को क्या करना होगा आप को यह करना हो अपन से अच्छिए करने के लिए आप को वो करना होगा जो आपने आज दिन तक नहीं किया आपको वो लेकिन फिर भी आपका टारगेट आपको अचीव नहीं हो अब को आपको वो करना होगा जो आज दिन तक आपने नहीं किया आपको कुछ different करना होगा आपको कुछ हट करना होगा आपको bead से कुछ अलग करके सोचना होगा तब ही आप अपने अचे को आप अपने target को प्राफ्ट कर पाओगे otherwise no never you can't get achieve your target because क्योंकि आप तो वही routine work कर रहे हो जो daily कर रहे हो वही करी कर रहे हो उससे अभी तक आपको target achieve नहीं हुआ है अब target आपको achieve करना है तो कुछ something different करना होगा अगर आप वही गिसा पिटा वही पुराना work करोगे तो how you can get your target you can't get your target if you will do something different to achieve your target then you can achieve your target otherwise not आपको अपना target प्राप्त करना है आपको अपना लक्ष प्राप्त करना है तो something different आपको करना होगा आप जब आपने अपना target achieve करने का लक्ष बनाया तब से लेकर अभी तक वही कारी कर रहे हो वही routine वही work कर रहे हो वही मेनद कर रहे हो वही सब कुछ कर रहे हो लेकिन target achieve नहीं हुआ है आप अपने लक्ष तक नहीं पहुचे हो तो आपको something कुछ different करना होगा कुछ ऐसा करना होगा कि जब से आपने target लिया ऐसा चीज को आपने अभी तक नहीं कियो कुछ different करना होगा अपने लक्ष को प्राप्त करने के लिए तभी आप अपने गोल को प्राप्त कर पाओगे तभी आप अपने लक्ष को पापाओगे इसलिए जीवन में ध्यान रखना है कि जब भी कभी आप target अचीज करना चाहो ना या target आपका प्राप्त नहीं हो रहा है तो उससे कुछ different करें जो रोज कर रहे हैं उससे कुछ different करें कुछ different सोचे कुछ different idea दिमाग में लाइक यार मैं कैसे अचीव करूं इस गोल को जब आप different रास्ते पर चलेंगे जब आप कुछ अलग सोचेंगे जब आपके mind में कोई अलग idea आएगा तभी आप अपने लक्ष को पापाओगे